Welcome dear students, मैं शिवम और आप जुड़े हुए हैं JNVMaths dot com के साथ। आज की वीडियो के अंदर हम समझने वाले हैं रेशनल नंबर के थर्ड पार्ट को। ये थर्ड पार्ट, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट। आप सोच रहे होंगे इतना लंबा क्यों खींचा जा रहा है हमारे सिलेबस को। एक्चुअल में ये लंबा नहीं है, आपका डेढ़ या दो महीने में पूरा कंप्लीट सिलेबस जो है आपके EntranceExam का कवर कर दिया जाएगा। लेकिन इसे लंबा खींचना भी ज़रूरी है क्योंकि किसी भी मैथ को कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपको बेसिक समझना ज़रूरी है और रूल समझना ज़रूरी है और इसके साथ समझना ज़रूरी है इसके इम्पोर्टेंट प्रश्न्स को। ठीक है, ये सारी चीज़ जो है हम आपको अलग-अलग वीडियोस के माध्यम से सम-, समझाते हैं ताकि आप बेसिक भी समझें, इनके नियम भी समझें, इनके इंपॉर्टेंट प्रश्न को भी समझें, ताकि जब भी आपके प्रश्न या सिस्टम को चेंज करके आपको कुछ भी आपके EntranceExam में दिया जाता है तो आप लोग उसे क्रैक करने में पूरे सामर्थ्य के साथ काम कर सके। लेकिन तब तो गलत होगा जब आपके पास बेसिक नहीं होगा, रूल नहीं होगा, लेकिन प्रश्न करवाए जाएंगे तब आप कर नहीं पाएंगे। आज की क्लास में हमने पिछली क्लास में ये सीखा था कि आज की क्लास में हम करने वाले हैं बोडमास रूल को। सबसे ज़्यादा अहम है ये बोडमास रूल, और बोडमास रूल के बाद हम इस बोडमास रूल को कैसे लागू करते हैं अपने प्रश्नों के अंदर वो भी समझेंगे और इसके साथ-साथ कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न भी करेंगे। हम रेशनल नंबर चैप्टर को चार भागों में कंप्लीट करेंगे, दो भागों में इंपॉर्टेंट प्रश्न और दो भागों में नियम और बेसिक है, जरूरी है सब चीजें। तो आज के इस पार्ट में हम we mode बोडमास रूल को समझेंगे, सबसे ज्यादा जरूरी जो है वो समझेंगे। ठीक है, वी बोडमास रूल एक्चुअल में होता क्या है, ये सबसे ज्यादा जरूरी होता है। वी का मतलब होता है वेल कॉलम बार। ये बार क्या होता है, आपने कभी भी प्रश्नों में देखा होगा 0.3 के ऊपर बार लगा दिया, या प्लस में 3 या 3 प्लस में 6 माइनस में 2 और माइनस में इसको ब्रैकेट में लिख दिया 3 और इस सारे के ऊपर लिख दिया बार। तो इस बार का मतलब क्या है वो हम इन प्रश्नों के या एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे। ठीक है, इसके बाद आ जाता है बी। बी का मतलब होता है ब्रैकेट यानी कोष्टक। कोष्टक कौन कौन से होते हैं? तीन तरह के ये कोष्टक होते हैं। ये होता है सिंपल यानी सबसे छोटा ब्रैकेट, इसके बाद में आ जाता है सबसे इससे बड़ा ब्रैकेट, और इसके बाद में आ जाता है लास्ट में सबसे ज्यादा बड़ा ब्रैकेट। हम इस तीन ब्रैकेट को ही जानते हैं जिससे हम समझते हैं। ठीक है, इसके बाद में आ जाता है ऑफ। ऑफ का मतलब होता है का, का का मतलब वैसे गुणा होता है। ठीक है, सवालों में जैसे इसे लागू करेंगे तब आप समझ जाओगे कि कैसे होता है। इसके बाद में आता है डिवाइड, इसके बाद में आता है मल्टीप्लाई, इसके बाद में आता है एडिशन और इसके बाद में आता है सब्ट्रैक्शन। ये चीजें जब भी आप कोई भी मैथ्स की थ्योरम करते हैं तो आपको समझना चाहिए कि इसको इन्वेंटेड कौन करता है, ये बनाता कौन है। बोडमास एक ऐसा रूल है जिसे किसी ने इन्वेंट नहीं किया है, ठीक है। ये किसी सभा के अंदर या फिर बैठक बुलाते हैं, उसमें जैसे चर्चाएँ होती है, ठीक है, अलग अलग एक्सपर्ट्स हैं, साइंटिस्ट हैं, मैथोलॉजिस्ट हैं, वो सभी बैठ के बात करते हैं और वो कहते हैं कि अरे एक ऐसा भी रूल है जो बहुत से लोगों ने बना रखा है, क्रिएट कर रखा है सवालों को या सरलीकरण या सिंप्लीफिकेशन को हल करने के लिए, क्यों ना उसको मैथ में ही लागू कर दिया जाए। तो इसके इन्वेंटेड किसने किया, इसको किसने बनाया, इसकी, इसका व्यू किसने रचा है, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, ठीक है। दैट मीन्स ये नियम है जो आम रिसोर्स के द्वारा पैदा किया गया है, बनाया गया है, और इसको ऐसा नहीं है कि किसी ने फर्स्ट टाइम बनाया, बहुत से लोगों ने इस एग्जाम्पल के साथ इसे बनाया है। किसी ने सिंपली बोडमास के नियम से बनाया है तो किसी ने वी बोडमास के नियम से बनाया है। वी बोडमास इसे कंप्लीट कर देता है और बोडमास एक से कंप्लीट नहीं करता, क्योंकि जब पॉइंट्स में कोई सवाल आ जाते हैं ना तब समस्या हो जाती है, तब हमें समझने में आसानी नहीं रहती, ठीक है। तब ये समझने के लिए वी बोडमास रूल की इसको, आ, इसको नाम दे दिया गया और इसे सिंप्लीफिकेशन को आसान तरीके से हल करने के लिए बनाया गया, ताकि बच्चे कंफ्यूज ना हो, बच्चों को एक नियम बना के दी, बनाकर दे दिया जाए ताकि बच्चे इस चीज़ को आसानी से समझ सके, ताकि उनको किसी भी तरीके की आगे समस्या ना आए और वो नियम के माध्यम से इसे सीख जाए। क्योंकि नियमों के माध्यम से हर बच्चे, नियम के माध्यम से हर स्टूडेंट इसे सीख सकते हैं, ठीक है। अब इससे रिलेटेड एक एग्जांपल ले लेते हैं ताकि आपको वी बोडमास रूल का, वी बोडमास रूल का पता लगे कि कैसे इसे करते हैं, ठीक है। अभी हम देखते हैं एक एग्जांपल लेकर, जैसे कि आपके पास एक प्रश्न आ जाता है और ऐसे बहुत से एग्जाम में प्रश्न आते हैं जो कि ब्रैकेट्स के माध्यम से या ऐसे माध्यम से आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। प्रश्न ये है सात सही एक बटा दो, सात सही एक बटा दो माइनस में बड़े वाला ब्रैकेट स्टार्ट कर दिया यहां से, दो सही एक बटा चार डिवाइड बाय इससे छोटे वाला ब्रैकेट स्टार्ट कर दिया यहां पे, सॉरी, एक सही एक बटा चार माइनस में एक बटा दो, इसके बाद में छोटा ब्रैकेट स्टार्ट कर दिया, एक सही एक बटा दो माइनस में एक बटा तीन माइनस में एक बटा छः, इस छोटे वाले को बंद कर दिया, फिर इससे बड़े वाले को बंद कर दिया और फिर सबसे बड़े वाले को लगाकर ब्रैकेट को बंद कर दिया। ये सवाल है और ये सबसे अहम सवाल है आपके EntranceExam के लिए, करना चाहिए, सीखना चाहिए। बोडमास रूल को सीखने के लिए सबसे ज्यादा अहम ये सवाल होते हैं। ठीक है, अभी सवाल को समझते हैं। सबसे पहले हम इस मिक्स्ड फ्रैक्शन को, मिक्स्ड फ्रैक्शन मतलब जो सहियों में सवाल होते हैं, मिक्स्ड में होते हैं, ऑफ एंड बाई में सवाल होते हैं, उसको कंप्लीट कर लेते हैं। जैसे इसे कंप्लीट करने का एक फॉर्मूला है, दो साते चौदह और इसके अंदर इसका क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए, यानी इसके साथ मल्टीप्लाई और इसके साथ ऐड। दो साते चौदह और एक पंद्रह, यानी two seven the fourteen and one fifteen upon two आ जाएगा इसकी जगह। फिर बड़े वाला ब्रैकेट, चार दूनी आठ और एक नौ, नौ बटा चार डिवाइड बाय, फिर ये दूसरे वाला ब्रैकेट, चार एकम चार और एक पाँच बटा चार माइनस में एक बटा दो। सिंपली ब्रैकेट अगर लग गया तो इसका मतलब यहाँ पे इसका डिवाइड मल्टीप्लाई इसका मीनिंग होगा। ठीक है, दो एकम दो और एक तीन बटा दो माइनस एक बटा तीन माइनस एक बटा छः ब्रैकेट बंद, ये लीजिए। अब क्या है, हमें प्रयोग करना है, बराबर क्या आएगा हमें नहीं पता, ठीक है, यही तो निकालना है। ठीक है, हमें क्या रूल फॉलो करना है, कौन सा, वी बोडमास। ये रूल क्या कहता है, सबसे पहले when column बार को सोल्व करेंगे, लेकिन हमारे पास नहीं है इसकी कोई भी पुष्टि, क्योंकि हमारे पास सवाल तो है लेकिन बार किसी में नहीं है। ठीक है, दूसरा हो जाता है ब्रैकेट। ब्रैकेट का नियम है सबसे पहले सबसे छोटे ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले हम इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो बाकी सवाल को तो वैसे ही लिख देना है, क्योंकि ये प्रैक्टिस हो जाएगी, मैं आराम से करवा रहा हूँ, लेकिन आप इसको, अ, बीस या तीस सेकंड में भी हल करना शुरू कर दोगे। ठीक है, मैं समझा रहा हूँ इसलिए टाइम लग रहा है। माइनस में वन बाई टू। अब इसे सोल्व कर देते हैं इस वाली साइड में। ठीक है, तो इसका क्या लेना पड़ेगा, लघुत्तम यानी एलसीएम लेना पड़ेगा। और एलसीएम क्या होता है, सभी का कॉमन मल्टीपल होता है, यानी दो छः बारह, तीन चौके बारह, छः दूनी बारह, तो सभी का कॉमन मल्टीपल जो बनेगा ना वो बनेगा इसका क्या, एलसीएम। ठीक है, तो एलसीएम आ गया बारह। अब ये देखना इसका तो हर है ना, उसको बारह बनाने में कितना गुना करना पड़ेगा, छः, यानी छः दूनी बारह, तो इसकी छः से गुना कर दीजिए, छः तीन अठारह माइनस में ये क्या है, तीन है, तो तीन सौ के बारह होता है, चार से गुना हो जाएगी एक के साथ, इसकी किसके साथ हो जाएगी, दो के साथ हो जाएगी, तो ये आ जाता है बारह बटा बारह यानी एक, क्या आ जाता है एक, यानी इस एक बटा दो की किससे मल्टीप्लाई होगी, एक के साथ होगी, तो ये कितना ही रह गया, एक बटा दो ही रह गया। ठीक है, अब आ जाता है नेक्स्ट स्टेप, पंद्रह बटा दो माइनस में नौ बटा चार भाग में अब ये कितना बन गया, इसका ले लेंगे एलसीएम। एलसीएम कितना आता है, एलसीएम इसका आ जाता है आठ, और सॉरी चार, क्योंकि चार के टेबल में चार है और दो के टेबल में भी चार होता है, तो चार एलसीएम ले लेंगे, इसका कितना ले लेंगे, चार ले लेंगे, तो चार एकम तो चार होता है, ये पाँच का पाँच पड़ा रहेगा। अब क्या हो गया, यहाँ पे दो है तो दो दूनी चार होता है, तो ऊपर कितना मल्टीप्लाई हो जाएगा, एक के साथ दो का साथ हो जाएगा, तो ये कितना आ गया तीन बटा चार, तो डिवाइड में लिख देंगे हम तीन बटा चार, और इस डिवाइड को सोल्व करेंगे, यानी ब्रैकेट को स्टेप बाय स्टेप सॉल्व कर रहे हैं। देखिए सबसे पहले हमने छोटा ब्रैकेट सॉल्व कर लिया, फिर उससे बड़ा ब्रैकेट सॉल्व कर लिया, फिर उससे उससे बड़ा ब्रैकेट सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया, डिवाइड है यहाँ पे, तो डिवाइड का साइन है तो डिवाइड को बना देंगे मल्टीप्लाई। क्या बना देंगे, मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई बनाएंगे तब क्या हो जाएगा, रकम पलट जाएगी इधर वाली, तो तीन बटा चार था वो क्या हो जाएगा, चार बटा तीन हो जाएगा। चार से चार क्या हो जाएगा कैंसिल, तीन एकम तीन, तीन तीये नौ, तीन तीये नौ, तो यहाँ पे आ जाएगा पंद्रह बटा दो, ये माइनस का साइन है, ठीक है, तो पंद्रह बटा दो माइनस में आ गया तीन, माइनस में आ गया तीन, तो एलसीएम लेना पड़ेगा। एलसीएम कितना आएगा, दो आएगा, कितना आएगा, दो आएगा, तो बटा में लिख दिया दो। यहाँ पे कितना हो जाएगा देखिए पंद्रह है, ठीक है, और इसके बटा में दो था तो दो एकम पंद्रह एकम पंद्रह ही हो जाएगा। यहाँ पे तीन है तो तीन के बटा में तो नहीं है ना, तो यहाँ से कितना हो जाएगा ये तीन दूनी छः, क्या हो जाएगा छः, ये आ जाएगा नौ बटा दो। यानी अब इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में अगर प्रश्न दिया है ना तो आंसर भी लगभग मिक्स्ड फ्रैक्शन में ही मिलेगा। तो इसे लिख सकते हैं दो तो बटा में है ही, दो चौके आठ और एक नौ, यानी चार सही एक बटा दो इसका आंसर। अगर नौ बटा दो है तो भी सही है, अगर नौ बटा दो आंसर आपको दिखाई नहीं दे रहा तो वहां पे होगा चार सही एक बटा दो। इस तरीके से इस बोडमास रूल का, वी बोडमास रूल का प्रयोग किया जाता है। और भी ऐसे इंटरेस्टिंग प्रश्न आएंगे, क्योंकि आज हम नंबर सिस्टम या फिर रेशनल नंबर चैप्टर के इंपॉर्टेंट प्रश्न करने वाले हैं। और ये किसके लिए रूल बना है, सरलीकरण के लिए बना, ताकि आसानी से आप सवालों को हल कर सको, ठीक है। अभी हम आगे समझेंगे इससे रिलेटेड प्रश्न जो कि आपके EntranceExam में आते हैं, ताकि आप इसे समझ सकें। और इससे बेहतरीन अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट JNVMaths डॉट कॉम पे जा सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में हमने बुक दे रखी है और बुक की लिंक दे रखी है, ताकि और वो बुक डाउनलोड कर लीजिए, उसमें सबसे ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपके EntranceExam को क्रैक करने के लिए। बुक बहुत ज़रूरी है डियर स्टूडेंट, EntranceExam को क्रैक करने के लिए बुक से प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है। बुक्स में आपको बेसिक भी सीखने को मिलेगा, प्रैक्टिस के लिए भी प्रश्न होंगे, करने के लिए भी प्रश्न होंगे और खुद से सॉल्व करने के लिए भी प्रश्न होंगे। तो सारा मिक्सअप जो है ना आपको बुक में मिलता है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है बुक को परचेज करना। तो बुक के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, गारंटीड मैं कहता हूं कि जिसने भी हमारी बुक को परचेज किया हंड्रेड परसेंट उनका सिलेक्शन हुआ है। सुपर हंड्रेड बुनियाद के काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने हमें व्हाट्सएप के ऊपर धन्यवाद किया है।
अभी हम पहले ही प्रश्न से शुरुआत करते हैं। आज हम इंपॉर्टेंट प्रश्न करने वाले हैं। पिछली क्लास में हमने कहा था कि एक वी मोडमास रूल रहता है जो कि मैं अलग से आपको करवाऊंगा और उसके बाद क्लास को स्टार्ट करवाऊंगा, जिसमें इंपॉर्टेंट हम प्रश्न करने वाले हैं। इसमें पहला प्रश्न आता है कि शून्य जो है ना वो क्या है। इसमें उदाहरण है, सम संख्या है, विषम संख्या है, अभाज्य संख्या है या फिर या फिर पूर्णांक है। हमने कई तरीके से इसे समझा था, ठीक है। सम संख्या वो संख्या होती है तो दो से भाग जाए, विषम होती है तो दो से भाग न जाए, अभाज्य संख्या होती है तो या तो वो खुद के साथ भाग जाए या फिर वो एक के साथ भाग जाए। लेकिन पूर्णांक संख्या वो होती है जो नेगेटिव भी होती है, जीरो भी होती है और पॉजिटिव भी होती है। यानी पूर्णांक संख्याओं को लिखने का तरीका ये है, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, zero, one, two, three and so on, ये चलती जाएगी। तो यानी जीरो कौन सा नंबर है? एक पूर्णांक संख्या है। जीरो कौन सी संख्या है? एक पूर्णांक संख्या है। जीरो कौन सी संख्या है? एक पूर्णांक संख्या है और इसे न्यूट्रल नंबर भी बोला जाता है क्योंकि ये किसी में कहीं भी सहयोग के तौर पे नहीं आता, लेकिन इससे फर्क बहुत पड़ जाता है। जीरो अगर एक के आगे लगा दिया जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन एक के पीछे लगाते ही वो दस बन जाता है। तो जीरो की बहुत ही अहम भूमिका है हमारे मैथ्स में। अगला सवाल, दो अंकों की सबसे बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या क्या है? ध्यान दीजिएगा, अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या वो संख्याएं होती है जो या तो एक के साथ भाग जाएगी या फिर वो खुद के साथ ही भाग जाएगी, स्वयं के साथ ही भाग जाएगी, उसे बोलते हैं अभाज्य संख्या। ठीक है, सबसे बड़ी अभाज्य संख्या दो अंकों में 97 होती है। 97 या तो खुद से भाग जा सकता है या वो एक से भाग जाएगा, अनदर किसी भी नंबर के साथ ये भाग नहीं जाएगा। तो दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या कौन सी होती है? 97 होती है। दो अंकों की सबसे बड़ी भाग्य, अभाज्य संख्या जो होती है वो कौन सी होती है? जी बिल्कुल 97 होती है। आपके EntranceExam में ये पूछा जा सकता है, ऑप्शन जरूर मिलेगा, लेकिन मैं नहीं चाहता कि आपको ऑप्शन ढूंढने की जरूरत हो, सीधा आपका पेन 97 पे लगना चाहिए। अगला प्रश्न, जीरो बटा पांच का गुणन प्रतिलोम क्या है? जीरो बटा पांच का गुणन प्रतिलोम, पहले तो हम गुणन प्रतिलोम या गुणात्मक प्रतिलोम को सीखते हैं कि क्या होता है। मैंने कहा था कि हम कितना भी बेसिक कर लें, लेकिन प्रश्नों के साथ भी हम कुछ बेसिक को समझेंगे।
गुणात्मक या गुणन प्रतिलोम का मतलब होता है अगर दो बटा तीन है तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम तीन बटा दो, यानी अगर इसे गुणा भी करना पड़े तो उसका उत्तर कितना आए, एक आए। गुणात्मक प्रतिलोम का मतलब क्या है, उस संख्या को पलटने से की गई गुणा से जब एक बनता है that means वो क्या है, गुणात्मक प्रतिलोम है। तो गुणात्मक प्रतिलोम किसी भी संख्या का हो, कभी भी निकालना हो तो उसको उल्टा कर दीजिए, ठीक है। तो जीरो बटा पांच का गुणात्मक प्रतिलोम जो है, गुणन प्रतिलोम जो है वो पांच बटा जीरो बनता है, और जब जीरो बटा में आता है तो उसे इन्फिनिटी बोला जाता है, अपरिभाषित बोला जाता है। क्या बोला जाता है, अपरिभाषित बोला जाता है। आपके पास ऑप्शन में ये होगा, लेकिन आप देखोगे कि सर जीरो बटा पांच तो आपने करवाया था, लेकिन पांच बटा जीरो ऑप्शन में ही नहीं था, क्योंकि आपने ही तो बोला था रकम को पलटना ही तो गुणात्मक प्रतिलोम है। बट एक्चुअल में मेरा कहना यह है कि पलटना रकम को सही है, लेकिन पलटने से बना क्या, वो बना है अपरिभाषित या इन्फिनिटी। ये भी बात ध्यान में रखनी है। पलटने का मतलब पलट के मत आ जाना, कहीं आपको ऑप्शन ही ना मिले, ठीक है। इसके साथ हम दूसरे एक और एग्जाम्पल को समझते हैं जिसका नाम है योज्य प्रतिलोम। क्या नाम है, योज्य प्रतिलोम। किसी भी संख्या का योज्य प्रतिलोम निकालना हो तब हम क्या करेंगे, हमारे पास प्रश्न है, निम्न में से कौन सी प्रमेय संख्या प्रमेय संख्याओं के योज्य इकाई तत्समक है। कोई भी संख्या हो, योज्य का मतलब क्या होता है, योज्य का मतलब होता है भी उस संख्या को उसमें से घटाने से या जोड़ने से या अपोजिट साइन लगाने से उसका आंसर जीरो बन जाए। जिससे एक का योज्य प्रतिलोम आपसे अगर पूछ लिया जाए, एक का योज्य प्रतिलोम क्या है, तो इसका योज्य प्रतिलोम होगा एक माइनस एक, क्योंकि अगर इसे जोड़ेंगे तो उत्तर कितना आएगा, जीरो आएगा। अगर आपको पूछ लिया माइनस थ्री का योज्य प्रतिलोम कितना है तो आप बताओगे थ्री है, क्योंकि अब इन दोनों को अगर जोड़ेंगे तो उत्तर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और इसकी इकाई क्या है, तत्समक क्या है, जीरो है, जिससे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। क्या है, जीरो है, तो इसका ऑप्शन क्या आएगा, जीरो आएगा। क्या आएगा, जीरो आएगा। किसी भी सवाल को आप नहीं समझ पाते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, क्योंकि हम पूरी गहराई से हर सवाल को हल करवाते हैं, टाइम लगाते हैं ताकि वो समझ में आ जाए, आपके दिमाग में बैठ जाए। नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अगला सवाल, एक एक सवाल को हम पूरी बारीकी से समझाने का प्रयास करेंगे ताकि आपको किसी भी तरीके की समस्या न आए। अगला सवाल है तिहत्तर लाख छियासी हजार, तिहत्तर लाख छियासी हजार अड़तीस, थर्टी एट, ये किसके भाज्य है, यानी ये संख्या किससे भाग जाएगी? ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन फर्स्ट जो है वो थ्री है, ऑप्शन सेकंड जो है वो फोर है, ऑप्शन थर्ड जो है वो नाइन है और ऑप्शन फोर जो है वो है इलेवन। ठीक है, ये किससे भाग जाएगी भैया, ये बताना है। तो मैंने इसके लिए बहुत अच्छी ट्रिक दी थी, उम्मीद है आप लोगों ने उस ट्रिक को फॉलो किया होगा। पहले आते हैं फोर की ट्रिक पे। फोर का ट्रिक का मतलब क्या था? अगर लास्ट दो डिजिट इकाई और दहाई अगर फोर से डिवाइड हो रहे हैं, that means वो संख्या कितनी भी बड़ी क्यों ना हो फोर से डिवाइड हो जाएगी। लेकिन थर्टी एट जो है फोर के टेबल में नहीं आता, तो इससे भूल जाइए। नेक्स्ट आता है थ्री और नाइन। थ्री और नाइन के लिए मैंने बोला था किसी भी संख्या के अंकों का योग कर दीजिए, अगर वो योग थ्री या नाइन से भाग जाता है that means वो थ्री या नाइन से भाग जाएगी। तो यहाँ पे इसे जोड़ते हैं, सेवन एंड थ्री टेन, यानी सात और तीन दस, दस और आठ अठारह, अठारह और छः चौबीस, चौबीस और तीन सत्ताईस, ओके सत्ताईस और आठ कितना? ठीक है थर्टी फाइव। क्या सही बोला है आपने? थर्टी फाइव, क्या रियल में थर्टी फाइव होता है? अरे होता है, ठीक है। सत्ताईस और आठ थर्टी फाइव हो गया, ठीक है। तो थर्टी फाइव ना तो थ्री के टेबल में आता है ना नाइन के टेबल में आता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये किससे डिवाइड हो सकता है? पहली तो बात है जब तीन ऑप्शन हमने कट कर दिए कि ये है ही नहीं तो फोर्थ ऑप्शन से ये डिवाइड हो जाएगा, लेकिन फिर भी हम फोर्थ ऑप्शन को समझेंगे, जानना जरूरी है। हो सकता है आप फोर्थ ऑप्शन से स्टार्ट करो और वहीं से आप गलती कर बैठो। इलेवन, इलेवन की मैंने आपको ट्रिक दी थी कि इलेवन उस संख्या से भाग जाएगा जिनका सम संख्या और विषम संख्या का योग या तो जीरो आए या आए इलेवन, या जीरो आए या आए इलेवन। तो हम देख लेते हैं, ठीक है। इकाई से शुरू करते हैं, ये सम संख्या है थ्री प्लस, इसके बाद में आ गया सिक्स प्लस, इसके बाद में आ गया eight, sorry three, three six three, ये क्या है सम संख्या। अब विषम संख्याओं का योग करते हैं माइनस में एट जीरो एट सेवन, कितना हो गया? एट एंड एट, आठ और आठ सोलह होते हैं, और सोलह और सात, सोलह और सात कितने होते हैं? ट्वेंटी थ्री, सही है क्या? ठीक है। सात, छः और तीन नौ, और नौ और तीन कितने होते हैं? बारह। अब इसमें से बारह घटा दीजिए, उत्तर कितना आ गया? ग्यारह। इसका मतलब ये ग्यारह से क्या है, प्रॉपरली भाग हो रही है।
ठीक है, तो ये अगर इससे कंप्लीटली भाग हो रही है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है ये 11 से भाग जाएगी, आपका ऑप्शन डी करेक्ट है। लेकिन आपको इतना टाइम नहीं लगेगा, 4 3 और 9 को एक, अ, 20 सेकंड में आप अप्रोक्सीमेटली समझ लेंगे कि हाँ इससे तो भाग नहीं होगी भैया, तो रहा 11 उससे भाग कर देना, उसे हल नहीं करना है। वहाँ पे सॉल्यूशन कोई नहीं देखेगा, ऑप्शन होता है ऑप्शन देखेगा, ऑप्शन को आप टिक कर दोगे, जैसे ही ऑप्शन को टिक करोगे तो आपका प्रश्न जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, तो बहुत आसान सवाल है ये, उम्मीद है कि आप समझ रहे हैं। अगला सवाल, निम्न में से कौन सी संख्या 9 से भाज्य है? ऐसा भी हो सकता है कि आपको कई संख्याएं दी जा-, जाती है और पूछ लिया जाता है कि 9 से भाज्य कौन सी संख्या है। पहला है पिचहत्तर बत्तीस चार सौ अट्ठावन, दूसरा ऑप्शन है अड़सठ बारह तीन सौ अड़तालीस, तीसरा ऑप्शन है बासठ चौंतीस पाँच सौ अट्ठासी, चौथा ऑप्शन है सैंतालीस जीरो अठारह अट्ठाईस। अब ये देखिए, ये सवाल है, आपको बोल दिया कि निम्न में से कौन सी संख्या किससे भाग्य है, 9 से भाग जाएगी कंप्लीटली, ये आपको बताना है। तो इस समय आप सबसे ज़्यादा अपने माइंड को, आ, कैप्चर करने के लिए क्या करोगे, वही काम करोगे जो मैं बताता हूं कि आपको नियम सीखने चाहिए। नियम सीख लिए तो उसको आसानी से कर सकते हो, वरना मान के चलिए ऑप्शन ये करेक्ट है, पहले इसको करोगे, फिर इसको करोगे, फिर इसको करोगे, फिर इसको करोगे, भाग करने में आपका 5 मिनट बर्बाद हो जाएगा। इसका मतलब है आप उस 5 मिनट में 10 प्रश्न हल कर सकते थे। ऐसे बर्बाद नहीं करना है टाइम को। तो अभी हम देखेंगे कि 9 का बोल दिया तो 9 के लिए हमारे पास ट्रिक है कि 9 उसी के संख-, उसी संख्या से भाग जाएगा जिस संख्या का जोड़ 9 से भाग जाएगा। तो आपके लिए ये आज का होमवर्क है, option A B C and D, कौन सा करेक्ट ऑप्शन है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे जो कि 9 से भाग जाएगा। मैंने ट्रिक आपको बता दी है, लेकिन आपको हल करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि कौन सा करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है डियर स्टूडेंट, अब करते हैं अगला सवाल। हम इसको अगले पार्ट में भी करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न अगले पार्ट में भी करेंगे। हम कोशिश करेंगे कि दो पार्ट में कम से कम 20 या 30 प्रश्न आपको हल करवाए जाएं और बुक से 100 प्रश्न आप हल कर ही सकते हैं। अगला प्रश्न है, यदि एक सौ सत्तावन, देखिए एक सौ सत्तावन और उसके बाद दे दिया इसने कह दिया एक स्टार है यहां पे, ओके, 2 3 4, 2 3 एंड 4, कोमा लगा के बोल दिया तीन से विभाज्य हो। अगर ये संख्या है और ये तीन से पूरा पूरा भाग जाए तो इस स्टार के स्थान पे क्या आएगा, इस स्टार के स्थान पे क्या आएगा वो हमें बताना है। इसके लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक है। ये संख्या किससे भाग जाएगी भाई? कंप्लीटली थ्री से भाग जाएगी और शेषफल कितना आएगा? जीरो आएगा। That means ये थ्री से भाग जाती है और हमें पता है थ्री से भाग जाने वाली वो संख्याएं होती है जिसका शेषफल जीरो हो और या वो इससे इसका जोड़ जो है वो तीन से भाग जाए। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इन संख्याओं को जोड़ देंगे। ठीक है, सात और पांच बारह, बारह और एक तेरह, तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह और तीन कितने होते हैं भैया? पंद्रह और तीन अठारह, अठारह और चार कितने होते हैं? बाईस। इसका जोड़ कितना आ गया? बाईस। बाईस में और कितना जोड़ना चाहिए कि वो तीन से भाग चला जाए? दो जोड़ना चाहिए। कितना आ गया? ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर तीन के टेबल में आता है, बिल्कुल आता है। इसका मतलब इस स्टार की जगह अगर दो होता ना तो ये कितने से भाग चला जाता? तीन से भाग चला जाता। कितना आसान है मैथ, ऐसा ही है, बड़ा आसान है। पता नहीं क्यों आप लोग डरते हो मैथ से। इसीलिए कहता हूं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ को मैथ से जरूर करें, मैथ से भागे नहीं। मैथ बड़ा प्यारा है, बड़ा अच्छा है। अगला सवाल, कोई संख्या ग्यारह से भाज्य है। इसने बोला अगले सवाल में, ठीक है, ये कहता है कोई संख्या है जो कि ग्यारह से भाज्य है। मेरे सबटाइटल दिए हैं नीचे और सबटाइटल आपको शो हो रहे होंगे, उसमें आपको ये प्रश्न भी शो हो रहे हैं। बोर्ड पे लिखने की अगर ज़रूरत है आप लोग बता दीजिए कि हम आप सर बोर्ड पे लिखा करो ताकि हम प्रश्न को दोबारा रीड कर पाएँ, तब भी कर सकते हैं। लेकिन मैं कम से कम चार या पांच बार प्रश्न को बोल देता हूं तो मुझे लगता है आपको याद ही हो जाता होगा प्रश्न भी। कोई संख्या ग्यारह से भाज्य है यदि उसके सम तथा विषम स्थानों का अंकों का योग का अंतर हो। इसने कह दिया भी ठीक है, कोई संख्या है जो ग्यारह से भाज्य होगी, वो कब होगी? जब उनके सम और विषम संख्याओं का योग जो है वो किस किस के बराबर हो सकता है। या तो वो तीन का गुणज हो, या उनका अंतर जो है वो पांच का गुणज हो, यानी पांच से भाग जाए, या उनका अंतर जो है ना वो जीरो या ग्यारह हो, ग्यारह का गुणज हो, सॉरी ग्यारह से भाग जाए, या जीरो उसका अंतर बने, या जीरो और सात का गुणज हो। ये इसके ऑप्शन है। आपको मैंने ट्रिक बताई थी कि ग्यारह से भाग वही संख्या जाएगी जिनके सम संख्या और विषम संख्याओं का जोड़ या तो जीरो बने या ग्यारह से भाग जाने वाला बने, ग्यारह बाईस तैतीस ऐसे कुछ। ठीक है, बहुत ही आसान है। इस सवाल का उत्तर आप समझ गए होंगे, option C is correct. Zero या ग्यारह का गुणज जो संख्या बनेगी ना, सम संख्या और विषम संख्याओं का अंतर यानी घटा, ठीक है, तो वो संख्या इससे भाग होगी। अगला सवाल है, यदि double seven double seven and double seven, यानी यदि double seven double seven double seven, इसका मतलब क्या हो गया आपको पता है?
सात लाख सत्तर हजार सात सौ सत्तर भाग में x बराबर में ग्यारह हो तो x का मान क्या होगा? Find the value of x। हमें इस x की वैल्यू निकालनी है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है इसके भाग में कितना है, ग्यारह है। और सॉरी, यहाँ x था ना भाग में, x लिख लेते हैं, यहाँ पे क्या लिखते हैं, ग्यारह लिख लेते हैं। ठीक है, अब एक काम कर सकते हैं, इस x को क्रॉस कर लेते हैं, इसको इधर ले आते हैं, इसको इधर ले आते हैं, क्योंकि इक्वलिटी का रूल कहता है कि जो भाग में संख्या है वो गुणा में और गुणा में जो संख्या है वो भाग में आ जाती है। ठीक है, तो ये क्या हो गया, हमने चेंज कर लिया, यहाँ पे ग्यारह आ गया और यहाँ पे क्या आ गया, x आ गया। अब मैं भाग करने का एक अच्छा तरीका आपको सिखा रहा हूँ। आपके हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम के अंदर भाग करने की कला सबसे महत्वपूर्ण होती है। आप कैसे कम से कम समय में भाग कर लेते हैं ये सबसे ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि टाइम ही तो नहीं होता। ठीक है, तो अब करेंगे भाग, ग्यारह एकम ग्यारह और ग्यारह साते सत्तर। अब उतारा सेवन को, तो सेवन ग्यारह से भाग नहीं जाएगा तो लिया जीरो, अब बन गया ये सेवेंटी सेवन, फिर आ गया ग्यारह साते सत्तर, फिर हमने इस सेवन को उतारा, जब सेवन को उतारेंगे फिर ये ग्यारह से भाग नहीं जाएगा, क्या लेंगे, जीरो लेंगे, फिर जाएगा ग्यारह साता सत्तर, यानी कितना आ गया सत्तर हजार सात सौ सात पे ये भाग चला जाएगा, सत्तर हजार सात सौ सात पे ये भाग चला जाएगा और ये हमारा ऑप्शन जो है करेक्ट है। ठीक है, ओके, ठीक है। आज आपके EntranceExam में इतने ही प्रश्न करेंगे, लेकिन अगली क्लास में फिर हम इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आएंगे और फिर से रेशनल नंबर से ही जुड़े प्रश्न लेके आएंगे। उसके बाद में आपका अगला चैप्टर शुरू करेंगे, वर्ग तथा वर्गमूल, और वो चैप्टर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उस चैप्टर से कम से कम दो या तीन प्रश्न आपके EntranceExam में आते हैं। सबसे अहम बात ये है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।